Hi everyone, welcome back to my channel. My name is Anil और ECMAScript की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं क्लासेस की। बिल्कुल सही सुना आपने, जो क्लासेस थी वो javascript में पहले नहीं थी, ये आई थी ECMAScript 6 के अंदर। और आपको ध्यान रखना है, पूछ लिया जाता है कई बारी कि क्लासेस का कॉन्सेप्ट कब आया, तो आप कई बार ऐसा बोल देते हो कि ECMAScript 7 8 में आया था, या फिर बोल देते हो javascript में पहले पहले से था। जी नहीं, पहले बस हम ऑब्जेक्ट्स यूज़ करते थे, बट अभी इन्होंने क्लासेस बना दी हैं। और इसको कॉल कैसे करते हैं, बनाते कैसे हैं, ये देखेंगे। इसका constructor कैसे डिफाइन करते हैं, प्रॉपर्टीज़, फंक्शंस वगैरह ये बात करेंगे। क्लासेस को इंस्टेंस बना के उनको कॉल कैसे कर सकते हैं ये भी बात करेंगे। इंटरव्यू क्वेश्चंस की भी बात करेंगे। So now let's get started. ये मेरी आउटपुट स्क्रीन है और ये मेरा, मैंने एक class नाम class dot H T M L नाम से एक फाइल बना रखी है। इसके अंदर हमारा कोड करेंगे। बस अभी के लिए इसके अंदर एच टी एम एल का कोड ही है, javascript का कोड लिखा नहीं है। पहले थ्योरेटिकल क्वेश्चन कवर कर लेते हैं, क्लासेस होती हैं। देखो ये यूजर डिफाइंड डेटा टाइप्स होते हैं बिकॉज हम उनको डिफाइन करते हैं, राइट। एंड सेकंड चीज़ एक रैपर होता है जिसके अंदर हम हमारे सिमिलर टाइप के और इंटर रिलेटेड प्रॉपर्टीज और function डिफाइन कर सकते हैं, राइट। सो एग्जाम्पल के लिए अगर मैं आपको uh, यहाँ पे बोलता हूँ कि एक class बनाओ तो क्या बनाओगे आप? अगर आप class बनाते हो एप्पल, तो नहीं, एक एप्पल कभी class नहीं हो सकती, class हो सकता है फ्रूट्स, राइट। class अगर आप ये बोलो कि लायन एक class बना दो, नहीं, लायन एक class नहीं हो सकता, class हो सकता है एनिमल्स, राइट। अगर मैं बोलूँ कि अनिल एक class बना दो, नहीं, अनिल एक class नहीं हो सकता, एम्प्लॉयज एक class हो सकता है, स्टूडेंट्स एक class हो सकता है, राइट। और उसके अंदर डिफरेंट डिफरेंट मेथड्स हो सकते हैं और प्रॉपर्टीज हो सकती हैं, राइट। तो ये चीज़ हमेशा ध्यान रखो कि कैसे हम क्लासेस डिफाइन करते हैं, राइट। और सो नाउ एक class डिफाइन करते हैं हम यहाँ पे। सो, यहाँ पे बेसिकली लिखता हूँ class सबसे पहले, राइट। और class में आप लिख लेता हूँ फ्रूट। फ्रूट भी लिख सकते हो, फ्रूट्स भी लिख सकते हो। बेसिकली फ्रूट एक तो होता है नहीं, तो फ्रूट्स हो सकते हैं, कितने भी हो सकते हैं। तो हम बेसिकली इसको प्लूरल ही लेके चलते हैं, राइट। एंड then ये आपका बेसिकली class हो गई है। इसको कॉल कैसे करोगे आप? इसको आप कॉल करने के बिल्कुल ही मुश्किल नहीं है। इसको आप जस्ट लिख सकते हो let F one, F one लगा लो, एफ टू लगा लो, जो भी लगा लो, और न्यू फ्रूट, राइट। देखो अब ये जो एफ वन है ना, ये एक वेरिएबल हो गया फ्रूट टाइप का, इसीलिए हम कहते हैं एक यूजर डिफाइंड डेटा टाइप हो गया, राइट। आपको इसको इस तरीके से भी कॉल कर सकते हो जैसे भी लिखा हुआ है, और इस तरीके से भी कॉल कर सकते हो, दोनों ही सेम है, राइट। ये हमने बना दिया, ये कॉल कर दिया। बट इसके अंदर हम क्या क्या चीज़ डिफाइन कर सकते हैं। सबसे पहले constructor. Constructor जब भी हम डिफाइन करते हैं तो जब भी हमारी ऑब्जेक्ट बनेगा ना तभी कॉल हो जाएगा, अपने आप से ही कॉल हो जाता है। और मैं आप लिख देता हूँ अभी के लिए constructor इस तरीके से, राइट। और जैसे मैं यहाँ पे constructor लिखता हूँ, अब आप इसको रिफ्रेश करेंगे हम तो ये अपने आप ही कॉल हो गया, राइट। इसको मैंने कहीं कॉल नहीं करवा रखा कहीं function जैसा किसी के तरीके से, जैसे हमारा इंस्टेंस बनता है अपने आप कॉल हो जाता है।
Well that's great. Second चीज़, अगर मैं इसमें मुझे एक वेरिएबल लेना है तो मैं कैसे लूँगा वेरिएबल? तो ऐसे ले सकता हूँ लेट ए, जी नहीं, ऐसे हम नहीं ले सकते। इसके अंदर हम इस तरीके से वेरिएबल्स कांस्टेंट डिफाइन नहीं करते, इसमें हम डायरेक्टली प्रॉपर्टीज ले सकते हैं। आप इसमें ऐसे ले सकते हो a equal to ten, directly a ले सकते हो, राइट। इसमें लेट वेर कॉन्स्ट नहीं चलेंगे। तो मैं यहाँ पे नेम ले लेता हूँ लेट से ऑरेंज, राइट। और जब इसको आप यहाँ पे कॉल करोगे तो क्या कॉल करोगे आप यहाँ पे, name, right. All right, try करते हैं। यहाँ पे लिखा, बट यहाँ पे constructor आया नेम, तो यहाँ पे इसने दिखाया नहीं मुझे। ऑल राइट, अगेन हम यहाँ पे ट्राई करते हैं दिस डॉट नेम, राइट। अब इसको रिफ्रेश करते हैं, अब आ गया। तो जो भी हमारी प्रॉपर्टीज होगी अगर इसके अंदर ही हमें कॉल करनी है तो हमें दिस उसके साथ में यूज करना ही पड़ेगा, अदरवाइज उसको समझ में नहीं आएगा नेम है क्या, राइट। ऑल राइट, देन इसके बाद में हम हमारा function कैसे बना सकते हैं। function ऐसे बनाएंगे, function टेस्ट, जी नहीं, function इसमें ऐसे नहीं बनाएंगे। function के लिए आपको function कीवर्ड नहीं लिखना है, जस्ट ऐसे लिखना है function का नाम डायरेक्टली, जैसे कि गेट फ्रूट, या फिर टेस्ट भी लिख सकते थे, राइट, फ्रूट्स, इस तरीके से। और जैसे आप इसको ब्रैकेट्स लगाओगे इसको समझ में आ जाएगा, अपना कलर अपने आप चेंज कर लेगा कि ये function है, राइट। आ, मुझे फ्रूट्स की स्पेलिंग ठीक करनी है, जस्ट गिव मी अ मोमेंट। और इसके अंदर भी आप कुछ भी, अब मैं इसमें कुछ कंसोल करवा देता हूँ, कंसोल डॉट वन, और यहाँ पे लिखता हूँ मैं function, राइट। तो अब मैं जैसे इसको रिफ्रेश करूँगा क्या ये कॉल हो जाएगा? बिल्कुल भी नहीं। क्यों? क्योंकि अब तक इसको हमने कॉल नहीं करा। अब मैं क्या करता हूँ, F one dot get function इसको कॉल करता हूँ, तो ये कॉल हो जाएगा, बिल्कुल कॉल हो जाएगा। अब इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, अब ये दोनों के दोनों कॉल हो गए, राइट। सो बट इसके अंदर हमें यहाँ पे ऐसा करने की जरूरत नहीं है, इसके अंदर हम रिटर्न भी कर सकते हैं कुछ, राइट। जैसे मैं यहाँ पे रिटर्न कर देता हूँ एप्पल, राइट, इस तरीके से। तो अब जो प्रिंट करवाएगा ये प्रिंट इस तरीके से करवाएगा, हमें यहाँ पे लेना पड़ेगा कंसोल डॉट वन इस तरीके से, राइट। और अब हमें यहाँ पे जब रिफ्रेश करेंगे तो एप्पल मिल गया। यहाँ से कुछ पैरामीटर भी सेंड कर सकते हो, जैसे कि आपने यहाँ पे सेंड कर दिया एप्पल, आपने यहाँ से सेंड कर दिया लेट से, राइट। यहाँ पे कोई वेरिएबल ले लो, लेट से आइटम, और इसको यहाँ से रिटर्न करवा दो, राइट। जो दिस डॉट नेम है ये भी यूज़ कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, राइट। तो बेसिकली मैं मोटा मोटा समझ में आ गया यहाँ पे कि क्लासेस बनती कैसे हैं, constructor कैसे बनते हैं, constructor के अंदर अगर कुछ अगर प्रॉपर्टीज डिफाइन करने से कैसे कॉल कर सकते हैं, function कैसे कॉल कर सकते हैं, पैरामीटर्स कैसे पास कर सकते हैं, ये चीज़ें देख ली।
क्वेश्चन क्या क्या बन सकते हैं इसके ऊपर? क्वेश्चन पहला तो कितने तरीके से हम इसको बेसिकली इंस्टेंस क्रिएट कर सकते हैं। जैसे मैंने आपको पहले ही बताया था, एक तो वो तरीका था और सेकंड तरीका आप यहाँ पे एज एन function बना के भी इसको कॉल कर सकते हो, दोनों ही तरीके ठीक हैं, राइट। ये पूछ सकते हैं कि इसके अंदर वेरिएबल डिफाइन कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं, प्रॉपर्टीज डिफाइन करेंगे तो कैसे करेंगे, दिस हम कब लगाते हैं, जब function के अं-, इस class के अंदर ही हमें इसकी प्रॉपर्टीज़ को एक्सेस करना हो तब हम लगाते हैं, राइट। ये चीज़ हो सकती है। function कैसे डिफाइन करते हैं, तो कुछ लोग हो सकता है कि ऐसे गलती से ऐसे बोल दे कि function इस तरीके से डिफाइन करते हैं, बिल्कुल नहीं, ऐसे डिफाइन नहीं कर सकते। तो बेसिकली ये कुछ कुछ क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, राइट। और यही पूछा जाता है कि क्या हम class के इंस्टेंस से डायरेक्टली ऐसे नेम को कॉल कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हो आप। यहाँ पे एफ वन का function ही नहीं, यहाँ पे नेम भी कॉल कर सकते हो इस ऐसे करके, राइट। और ये अभी भी ऑरेंज कॉल हो गया, राइट, बिकॉज हमने यहाँ पे ऑरेंज है। सो, इस तरीके से एक से ज़्यादा प्रॉपर्टीज बन सकती हैं। ऐसे कुछ छोटे मोटे क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं। So that's all for classes. और नेक्स्ट uh, वाली वीडियो के अंदर हम बात करेंगे कि इनहेरिटेंस हम इसमें कैसे यूज़ कर सकते हैं, right. So bye bye, take care and please don't forget to subscribe and like this video.